गरीब ससुराल में टीवी मा, मुझे बहुत गर्मी लग रही है, मैं बाहर हवा में जा रही हूँ रुको गौरी तीदी, मैं भी चलता हूँ, मुझे भी बहुत गर्मी लग रही है चिंटू गौरी के साथ घर से निकल पड़ता है और गौरी कहती है असल में गर्मी का बहाना बनाकर गौरी और चिंटू पिछले कई दिन से सोनु के घर छिप-छिप कर टीवी देखने जाया करते थे दोनों भचे गर्मी से भीक कर आंखों में टीवी देखने की आशा भर कर सोनु के घर आते हैं जहां सोनू एसी की ठंडी ठंडी हवा में सोफे पर बैटकर मजे से सामने लगे स्मार्ट टीवी में कार्टून देख रहा होता है औरे तुम दोनों भूके नंगे भाई बैन फिर समू उठा कर टीवी देखने चले आए चलो भागो यहां से गौरी और चिंटू सोनू की बास मान कर अंदर आ जाते हैं और जमीन पर बैटकर सोनू के पैर दबाते हुए टीवी देखते हैं इसलिए कि सोनू के पिता का अच्छा व्यवसाय था उसका घर हर सुक सुविदाओं से परिपूर था वहीं गरीबी के चलते गौरी और चिंटू के घर में उनकी जिन्दगी गरीबी से कट रही थी समय बीटता है और दोनों बच्चे टीवी देखने में इस कदर खो गए कि उन्हें समय का कोई होश नहीं रहा राधा बहु शाम ढल गई है अंधेरा हो गया है गौरी और चिंटू अब तक घर न लोटे मा जिया परिशान मत हो ये मैं देखती हूँ राधा रसोई से निकल कर बच्चों को ढूरने निकल पड़ी और आखर में सोनू के घरा पहुँची जहां गौरी और चिंटू को सोनी के पैड दबाता देखकर वो बोली गौरी चिंटू चलो उठो घर चलो नहीं मा मुझे घर नहीं जाना मुझे टीवी देखने दो अच्छा तो अब समझ आया सोनू एक टीवी दिखाने के लिए तुम मेरे बच्चों से पैर दबा रहे थे ता क्या इन जैसे फटीजरों को फ्री फोकट में टीवी देखने देता जब मनाता मूठा कर आखे फाड़ फाड़ कर टीवी देखने और अगर इतना बुरा लगता है लेकर जा अपने गय गुजरे गरीबों को राधा अपने दोनों बच्चों को घर लेकर चली आती है और गुस्ते में कहती है गौरी चिंटू कान खोल कर सुन लो आज के बाद तुम दोनों सोनू के घर नहीं जाओगे ये सुनकर दोनों बच्चे जिद पर आ जाते हैं गौरी को अपने गरीब ससुराल को कोस्ता देखकर राधा घुस्ते में उसे एक थपड मार कर कहती है बस बहुत हट हो गया है तुम्हारा तुम दोनों के पिताजी और चाचा कड़ी धूप भरी गर्मी में बाहर जाकर पैसा कमाने के लिए खून पसीना बहाते हैं तब जाकर इस घर का चूला जलता है और तुम्हें उसकी कदर नहीं अपने बच्चों के मूँ से इतना सब सुनकर लाचार बहु की आँखों में आसू भराते हैं और वो नचाहते हुए भी चिंटू को चांटा मार देती है तब ही उनकी नंद पूजा बीच में आकर कहती है आप ये क्या करने है रादा भाबी जाने दीजे बच्चे हैं जो बच्चे अपने घर की गरीबी को ना समझ सके हैसा बच्चे होने से अच्छा तो बच्चे ना हो पूजा दोनों बच्चों के आसु पोच कर उन्हें बहला फुसला कर खाना खिला कर सुला देती है तबी रात को गोपाल और सागर घर आते है क्या बात है भागिवान आज बच्चे जल्दी सो गए हा मा सब हो गया चोटी बहू इस कलश को गिरा कर ग्रह प्रवेश कर संध्या के अंदर आते ही गोरी और चिंटू दहिज का सामान की ओड देखते हुए कहते है गोरी दिदी अगर चाची के दहिज में टीवी आया होगा ता मज़ा आ जाएगा चिंटू चाची तो अपने साथ सिर्फ एक बक्साल आई है इसका मतलब हमें टीवी नहीं मिलेगा बच्चों की बाते संध्या की कानों में पढ़ते ही वो मन ही मन सूच में पढ़ जाती है क्या आज के फोर जी के जमाने में भी मेरे ससुराल में टीवी भी नहीं है संध्या जिस घर की बेटी थी वहां सालों से टीवी थी इसलिए संध्या टीवी देखने की बहुत शौकिन थी मगर अपने ससुराल में टीवी नहोने की बात पर उसका मन छोटा हो गया मगर इसलिए कि वो परिवार को साथ लेकर चलने वाली सोच रखती थी उसने खुद को अपने गरीब ससुराल में ढाल लिया एक रात की बात है पूरे गाउं में चहल पहल चाही होई थी सभी के घरों में टीवी चैनल पर क्रिकेट चल रहा था वही गरीबी के कारड़ बहु के गरीब ससुराल वालों के कान दूसरों के घर से आ रही क्रकेट की आखरी अनॉंस्मेंट पर गड़ी होई थी बाईया आपको आखरी अनॉंस्मेंट सुनाई दिया क्या? पता नहीं छोटे आखरी गेंद का क्या नतीजा निकला? काफी देर के इंतजार के बाद कुछ परड़ाम न पता चलने पर दोनों गरीब भाई के चेहरे की मुस्कान चिन गई और वो मन मार कर खाने लगे तब ही संध्या बोल पड़ी मा जी जिठानी जी आप लोगों को नहीं लगता कि हमारे घर में एक टीवी होना चाहिए पड़ियां गला कर रोटी कमाने में ही गुजर जाती है यह महंगी ख्वाहिश अमीर के घर के लिए ही बनी है हम जैसे गरीब के लिए नहीं संध्या के सुझाओ पर गरीब सस्राल वालों को अपने घर की खुशियां खरीदने का रास्ता मिल जाता है जिसके बाद वो अपनी आदी तनखा घर में खर्श कर देने के बाद पैसे लेकर टीवी के शोरूम में आते हैं अरे बाई साब एक स्मार्ट टीवी दिखाना हाँ बाई साब कहिए कौन सा टीवी चाहिए यह LG का टीवी है 45 इंच अच्छे फीचर के साथ क्लियर क्वालिटी है एक डम धकास चलेगा इसका अदाम सिर्फ 8,000 रुपए है और यह सैमसंग का टीवी है 32 इंच बस 20,000 का बाई साब हम गरीब हैं इतनी महंगी टीवी नहीं खरीच सकते कैसे कम बजट में टीवी होगा हाँ हाँ है ना बाई साब यह देखिए यह टीवी सस्ता भी है और इसके फीचर भी काफी अच्छे है और इसकी इंस्टॉल्मेंट भी बाकियों से कम है दुकांदार की दिखाई गई आखरी टीवी से संतुष्ट होकर दोनों भाई टीवी का एडवांस रकम देकर कुछ महीनों की किष्ट बनवा लेते हैं जिसके बाद दुकांदार के यहां से एक वरकर उनके घर टीवी डिलिवर करने आता है और साथ ही बिना किसी शुल्क के स्मार्ट टीवी सेट भी करता है घर में टीवी आ जाने के बाद बच्चों की खुशी का ठिकाना नहीं रहता उनका मरजाया हुआ चेहरा मानों बड़ी खुशी से खिल गया दोनों बच्चे रिमोट की छीना जप्टी करने लगते हैं बच्चों के बेच हो रही खटी मीठी नोग जोग देखकर गरीब कौशल्या कहती है बच्चों ऐसे लड़ते जगरते नहीं साथ मिलकर खुशियां बाट में से और भी ज़्यादा बढ़ती हैं क्यों न हम सभी साथ मिलकर टीवी देखें गौर्य और चिन्टु कौशल्या की बात मान कर चुप चाप टीवी के आगे बैठ जाते हैं जिसके बाद बहु और उसके गरिब सस्राल वाले साथ मिलकर खुशी से भरकर टीवी देखते हैं राधिका फ्रिज से ठंडा पानी निकाल कर पी रही होती है कि तभी निर्मला उसे देख लेती है और उसके पास आकर उसका हाथ जटक देती है समझती क्या है तू अपने आपको अरे ये फ्रिज का फोकट का है जो तू इसके अंदर से पानी निकाल कर पी रही है दादी मा मुझे बहुत जोरो से प्यास लगी थी इसलिए फ्रिज खोल कर पानी पीने लगी निर्मला राधिका का हाथ पकड़ कर मरोडने लगती है अई आई आई मा मा बचाओ दादी मा प्लीज मेरा हाथ छोड़ दीजी मुझे बहुत दर्द हो रहा है अरे ऐसे कैसे छोड़ दूँ तेरा हाथ फ्रिज के अंदर से पानी निकालने से पहले तो तेरे हाथ में दर्द नहीं हुआ लेकिन जरा सा हाथ क्या पकड़ लिया मैंने तेरे हाथ में दर्द होने लगा अपनी बेटी राधिका के चिलाने के आवाज सुनते ही उसकी मा रेश मा फौरण वहाँ पहुँच जाती है और अपनी बेटी को बचाने की कोशिश करती है छोड़ दीजी मा जी आप मेरी बेटी के उपर इतने अत्याचार क्यों कर रही हो अरे एक पानी ही तो पिया है कौन सा फ्रिज अपने मूँ में निगल गई है मेरी बेटी अरे क्या पता तुम जैसे फकीरों का कब कौन सी चीज निगल बैठो अपनी बेटी को अच्छे से समझा दे मैं इसे जरा भी इस फ्रिज के इर्दगिर्द देखना पसंद नहीं करती हूँ जा ले जा इस कूडे कच्रे को निर्मला के ऐसा कहने पर रेशमा अपनी बेटी राधिका को वहां से ले जाती है जिसके बाद राधिका अपनी मा की गोदी में रोते हुए लेट जाती है और कहती है मा, मा दादी मा हमारे साथ ऐसा क्यों करती है हमने ऐसा क्या कर दिया जिसके चलते दादी मां हमारे साथ इतना ज्यादा भेदभाव करती है कोई बात नहीं बेटी तुम्हारी दादी की तो ऐसी ही आदत है तुम उसे नजर अंदास करो चलो मैं तुम्हें खाना खिला देती हूँ निर्मला इसी प्रकार अपनी पोती और अपनी बहु के साथ वैवहार करती है वो गर्मी में भी उन दोनों को फ्रिज का धंडा पानी नहीं पीने देती एक दिन निर्मला अपने बेटे को फोन करके कहती है बेटा इतने गर्मी हो रही है एक काम करना आज आफिस से आते हुए मेरे लिए आईस्क्रीम लेते आना ऐसा कहे कर निर्मला फोन कार्ट देती है शाम को जब विकरम आफिस से वापस घर लोटता है तो उसके हाथ में आईस्क्रीम होती है जिसे निर्मला अपनी बहु और पोती की नजर पढ़ने से पहले ही तभी राधिका को बहुत तेज प्यास लगती है निर्मला ये सुनते ही राधिका को घूर घूर कर देखने लगती है अपनी दादी की नजरों को देखते ही राधिका मुंडी नीचे करके खाना खाने लगती है विक्रम जैसे ही पानी लेने के लिए उठने वाला होता है तभी निर्मला कहती है अरे बेटा तुझे उठने की क्या जरूरत है तू जानता है ना खाने के उपर से ऐसे नहीं उठते हैं अरे वामा क्या स्वादिष्ट आइसक्रीम है इतनी गर्मी में ऐसी आइसक्रीम खाने का मज़ा ही अलग है अरे हाँ हाँ क्यों नहीं स्वादिष्ट तो होगी ही आखिर मेरा बेटा जो लेकर आया है वो तो शुक्र है कि मैंने लाते ही फ्रिज में रख दी थी और टाला लगा दिया था वरना तो उन दोनों भुक्कर मा बेटी से ये बच्चती ही नहीं और अगर उसकी नजर पढ़ जाती तो हमारे पेट में भी जाकर पच्च नहीं पाती दोनों मा बेटी आइसक्रीम के मज़े ले रही होती है तो वही दूसरी तरफ राधिका ये सब दर्वाजे पर खड़ी होकर सुन रही होती है उसे बहुत दुख होता है लेकिन वो किसी से कुछ नहीं कह पाती ऐसे ही दिन प्रती दिन राधिका के तबियत अपने आप ही ख गर्मी के कारण आपकी बेटी के शरीर में पानी की बहुत कमी हो गई है, शरीर में प्लेटलेट्स गिर गई है, लेकिन अब थोड़ा ध्यान रखना, ग्लुकोज और नीमू पानी बनाकर पिलाते रहना, जितनी ठंडी चीज़े हो सके उतनी ठंडी चीज़े खिलाना, डॉक अब थोड़ा धोड़ा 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 गई है, अपनी बेटी की आड में खुद नीबू पानी पीना चाहती है, अरे मैं तेरी सारी चाल अच्छे से समझती हूँ, तेरी बेटी कोई बीमार नहीं हुई है, जा, ले जाई से यहां से, नहीं तो ऐसा हाल करूँगी कि दिन में तारे देख जाएंगे, कंजूस निर्मला फ्रिज को लॉक करके वहां से चली जाती है, वहीं वेचारी डेश मा अपनी बेटी की हालत देख कर रोने लगती है, सुबह से शाम हो जाती है, जब शाम को विकरम ऑफिस से घर आता है, तो वो अपनी सास की सारी मैं आपको माजी के बारे में ये सब बताओ, लेकिन अब मेरी बेटी का सवाल है, तो मैं चुप कैसे रह सकती हूँ, गर्मी से देखो, उसके शरीर पर यूग घमोरिया भी शुरू हो गई है, अगर ज्यादा पानी की मात्रा शरीर में कम हुई, तो हमारी बेटी की जान भ जाता है, और उन्हें खुब जली कटी सुनाता है, अरे मैं इस घर में कमा किसके लिए रहा हूँ, ये फ्रीज इस घर में शोपी इसके लिए नहीं है, बलकि मेरी पत्नी और मेरी बेटी के लिए लेकर आया हूँ, अरे मापको ये सोचना चाहिए कि अब आपका बुढ़ा जाता ही कंजूस हो गई थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, जा आरती, कमरे से जाकर फ्रिज की चाबी लेकर आओ, आज के बाद ये फ्रिज कभी भी बन नहीं होगा, निर्मला के कहने पर आरती फ्रिज की चाबी लेकर आती है, जिसके बाद निर्मला वो चाबी से खोलती है और चाभी रेश्मा के हाथों में रख देती है मुझे माफ कर दे बहू मुझे तेरे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था ये ले हाथ से ये तेरा हुआ तेरा जब मन करे तु तब इसके अंदर से ठंडा पानी निकाल कर पी ले ना मैं कभी कोई अबजेक्शन नहीं उठाऊंगी रेश्मा फ्रिच की चाभी अपनी सास को ही दे देती है नहीं माजी आप इस घर की बड़ी हो ये चाभी में अपने पास नहीं रख सकती इस चाभी को आप अपने पास ही रखिए रेश्मा फ्रिच से ठंडा पानी निकालती है और उसका निम्गू पानी बना कर अपनी बेटी को पिलाती है वहीं दूसरी तरफ फ्रिच के अंदर से वो आइस क्यूब निकाल कर अपनी बेटी के शरीब पर लगाती है ताकि उसकी घमोरिया भी ठीक हो जाए कुछी दिनों में राधिका बिलकु ठीक हो जाती है जिसके बाद दुनों गरीब मा बेटी अपनी सास के साथ खुशी खुशी रहने लगती है